नमस्कार फ्रेंड, इस वीडियो में हम ब्रीफ एनालिसिस करेंगे दो कॉवेनेंट का, जो कि ICCPR और ICESCR के नाम से जानी जाती हैं। एक में हमारे सिविल एंड पॉलिटिकल राइट बताए गए हैं और दूसरे में इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट बताए गए हैं। जैसे कि हम इसको स्टडी कर चुके हैं और हमें पता है कि ये 1966 की दोनों कॉवेनेंट हैं और इनका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो 1976 में हुआ और इनमें से एक यानी कि ICCPR के दो प्रोटोकॉल और जो ICESCR है उसके एक प्रोटोकॉल है हमारे पास। और जहाँ तक बात करें इनमें मेंशन किए गए राइट्स की, तो जो हमारे पास यूनिवर्सल डिक्लेरेशन था उससे काफ़ी मिलते जुलते हैं, यानी कि यूडीएचआर के अंदर जो राइट थे वो आपको यहाँ इन दोनों कॉवेनेंट के अंदर देखने को भी मिल जाएंगे। और इन दोनों कॉवेनेंट के अंदर ऐसे कुछ भी राइट हैं जो कि यूडीएचआर यानी universal declaration of human right के अंदर नहीं मेंशन हुए थे। और इन दोनों कॉवेनेंट को लाने का मतलब ये था कि जो यूडीएचआर है उसके अंदर जो राइट दिए गए हैं वो इम्प्लीमेंटेशन उनका नहीं किया जा सकता है ना, वो बाइंडिंग नहीं है। यानी कि आप ये नहीं कह सकते कि भाई आपने यूडीएचआर को साइन कर दिया तो जो भी देश या नेशन इसको साइन करेगी इसमें बताए गए सारे राइट जो है उस पर इम्प्लीमेंट हो जाएंगे, ऐसा नहीं था। तो इसीलिए इन दोनों कॉवेनेंट यानी कि ICCPR और ICESCR को लाया गया था। अब जब इन दोनों को लाया गया तो इनमें यही कोशिश की गई थी कि इनको बाइंडिंग किया जाए, इनमें जितने भी राइट बताए गए हैं उनकी एक बाइंडिंग फोर्स हो ताकि उनका जो हमें असर भी देखने को मिले। अब अपनी तरफ से तो कोशिश की गई थी, पर क्या ऐसा हुआ कि नहीं हुआ, उसी को हम इस वीडियो में मेंशन करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे थ्रू एन एनालिसिस। तो जहाँ तक बात करें इम्प्लीमेंटेशन की, तो इम्प्लीमेंटेशन का जो मैकेनिज्म है वो आप जानते हैं कि इंटरस्टेट कम्युनिकेशन है, रिपोर्टिंग सिस्टम है, इंडिविजुअल कम्युनिकेशन सिस्टम है, इस तरह की चीज़ें इसमें लाई गई हैं। पर ज़्यादातर केसेस में आप देखें तो जो इंडिविजुअल कम्युनिकेशन सिस्टम या रिपोर्टिंग सिस्टम या इंटरस्टेट कम्युनिकेशन सिस्टम जो है वो अपने आप में ही एक बड़ा कंट्रोवर्सी क्रिएट करता है, जिसमें कि ये सारे सिस्टम कहते हैं कि भाई हम गुड ऑफिस देंगे, सुलह करवाएंगे, नहीं कंप्रोमाइज़ करवाने की कोशिश करेंगे देशों के बीच में, और, और क्या होगा, रिपोर्टिंग सिस्टम या इंटरस्टेट सिस्टम है उसमें एक देश जो है वो दूसरे देश के खिलाफ कंप्लेंट करेगा, यानी कि जब वो दोनों स्टेट पार्टी हो जाएंगी इस कॉवेनेंट की तो वो एक दूसरे के खिलाफ कंप्लेंट कर सकती हैं अगर उस कंसर्न कॉवेनेंट में बताए गए हुए राइट्स की वायलेशन करती हैं तो। तो इसमें भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि जनरली जो है स्टेट जो है वो एक दूसरे के खिलाफ जो रिपोर्ट करती नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आपके संबंध अच्छे हैं तो आप क्या करेंगे, उन संबंध को बिगाड़ लेंगे अगर आप दूसरे के खिलाफ कंप्लेंट करेंगे। हाँ, पर अगर आपके संबंध जो हैं बहुत ज़्यादा ख़राब हैं तभी ये जो एक मेजर है उसको अडॉप्ट किया जाएगा। और जहाँ तक बात करें इंडिविजुअल कम्युनिकेशन सिस्टम की, तो वहाँ भी दिक्कतें आती हैं। पहली बात तो यह है कि कितने इंडिविजुअल को ये पता होता है कि हमारे पास इस तरह का राइट है जिसको कि हम इंटरनेशनल कॉवेनेंट के अंदर यूज़ कर सकते हैं। खासकर डेवलपिंग और अंडर डेवलप्ड जो कंट्री है उनमें, तो ये भी एक तरह की दिक्कत है। दूसरा, उसकी जो रेमेडीज़ हैं वो भी आसानी से आप अवेल नहीं कर सकते क्योंकि उसका प्रोसीजर जो है थोड़ा कॉम्प्लिकेट है। और साथ ही ये सिस्टम जो है, जो एग्रीव्ड पर्सन है, यानी जिसका कोई ह्यूमन राइट वायलेट हुआ है, उसको किसी तरह का रिलीफ जो है वो नहीं दे सकता है। क्यों? क्योंकि म्यूनसिपल लॉ के अंडर जो रिलीफ दिया जाता है और यहाँ पर जो रिलीफ दिया जाता है वो टोटली डिफरेंट है। और ज़्यादातर रिलीफ जो इंटरनेशनल कॉवेनेंट के अंदर दिया गया है दोनों के, वो कंप्रोमाइज़ है या कॉन्सिलिएशन है या फिर रिपोर्ट है जिसको कि जनरल असेंबली में सबमिट कर सकते हैं। अगर कोई देश बहुत पुअरली परफॉर्म कर रहा है अपने ह्यूमन राइट के ऊपर या नहीं मान रहा है बातों को, तो एक तरह से उस पर इस तरह का प्रेशर जनरेट किया जा सकता है लीगली इन कॉवेनेंट के अंदर। आउटसाइड this covenant बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं, पर मैं इन कॉवेनेंट की बात कर रहा हूँ। और जो लोग इन दो कॉवेनेंट की आलोचना करते हैं उनका भी कहना है कि भाई ह्यूमन राइट सभी देशों के एक जैसे हो ही नहीं सकते, ये सोसाइटी टू सोसाइटी वेरी करते हैं। लोगों की वर्ल्ड वाइड जो कंडीशन है इकोनॉमिकली, सोशली या जो कल्चरली, वो अलग-अलग होती हैं, इसलिए आप सभी को एक फ्रेम में ला के नहीं दिखा सकते। और कई बार तो आपको एक ही देश के अंदर बहुत सी डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, जैसे कि हमारा देश है तो हमारे देश में तो बहुत डाइवर्सिटी है। तो इस तरह से जब एक देश के अंदर ही इतनी डाइवर्सिटी है तो आप यूनिवर्सली कैसे कह रहे हो कि भाई एक ह्यूमन राइट जो है वो सभी पर लागू कर दिए जाएंगे। फर्दर डेवलप्ड, डेवलपिंग और लीस्ट डेवलपिंग कंट्री है या अंडर डेवलपिंग कंट्री जो है उनका इशू भी है कि भाई एक डेवलप्ड कंट्री जो है उसका जो ह्यूमन राइट के प्रति नज़रिया है या उसको इम्प्लीमेंटेशन करने का तरीका है वो अलग हो सकता है, डेवलपिंग कंट्री का अलग होगा, लीस्ट डेवलपिंग या अंडर डेवलपिंग जो है उनका टोटली अलग होगा। क्यों? क्योंकि दोनों के पास सोर्सेज नहीं है, दोनों की इकोनॉमी वैसी नहीं है। इकोनॉमी का प्रभाव जो है वो हर वर्ग पर सामाजिक रूप से, पॉलिटिकल रूप से या और कल्चरली जो है वो पड़ता है। तो इसलिए वो जो चीज़ है वो भी कहीं ना कहीं अपने आप में एक जो यूनिफॉर्मिटी जो लानी चाहिए वो नहीं कर पाती है। अब दूसरी तरफ जो इसका विरोध करने वाले हैं वो ये कहते हैं कि भाई ह्यूमन राइट तो ह्यूमन राइट होते हैं, वो सभी के एक जैसे होते हैं, वो कंट्री टू कंट्री वेरी नहीं करते, हर जगह ह्यूमन ही रहते हैं। ऐसा तो है नहीं कि एक देश में ह्यूमन है दूसरे में नहीं है। जब हर जगह ह्यूमन रहते हैं, उनकी फीलिंग, उनकी डिग्निटी, उनकी रिस्पेक्ट जो है एक जैसी होगी। तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि भाई हर देश का कल्चर अलग होता है इसलिए ह्यूमन राइट एक नहीं होते हैं। और उनका ये भी कहना है कि जो ह्यूमन राइट है वो क्या होते हैं, कलर ब्लाइंड होते हैं, डायरेक्शन ब्लाइंड होते हैं। यानी कि वो कलर नहीं देखते, वो डायरेक्शन नहीं देखते कि कौन से दिशा में जाना है या क्या कलर है किसी का, उसको क्या ह्यूमन राइट मिलना चाहिए, वो सभी के लिए बराबर होते हैं। बल्कि ह्यूमन राइट के पीछे कोई चीज़ काम करती है तो वो होती है ह्यूमन डिग्निटी, यानी कि एक मानव का जो आत्मसम्मान है या सम्मान है उसको ही लेकर वो फाइट करता है और उसको ही चाहता है। साथ ही साथ इन कोवेनेंट को इसलिए भी थोड़ा क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि भाई इनमें प्रॉपर्टी राइट नहीं है, इनमें सेल्फ डिटर्मिनेशन का जो राइट दिया गया है वो भी कहीं ना कहीं जो एक प्रभुसत्ता संपन्न राष्ट्र है उनके लिए एक चुनौती बन जाता है। फ्रीडम ऑफ स्पीच पे जो लिमिटेशन लगाई गई है यहाँ पर, उनके बारे में भी बात की गई है। और इससे भी बड़ा प्रश्न ये उठता है कि ये जो कोवेनेंट हैं उनको पूरे देशों ने रेटिफाई नहीं किया है या पूरी तरह से आत्मसात नहीं किया है, जिसमें कि हमारा देश इंडिया भी है। ज़्यादातर देखें तो इन कोवेनेंट का जो इफेक्ट है वो वेस्टर्न वर्ल्ड पर है, यूरोपियन पर ज़्यादा है, हम पर कम है। क्यों?
क्योंकि ये हमारी ओरिजिनेशन या हमारी उत्पत्ति नहीं है, ये वहीं से निकले हैं, तो इसलिए उन्होंने अपने समाज, अपनी इकोनॉमिक, सोशल, पॉलिटिकल कंडीशन को समझते हुए उसको बेस्ट बनाने की कोशिश की है अपने लिए, और उसको एक पूरे वर्ल्ड व्यू देने की कोशिश भी उन्होंने की है। दूसरी तरफ जो डिफेंडर हैं ह्यूमन राइट के, उनका कहना है कि भाई जो गरीब कंट्री हैं या अंडर डेवलप या डेवलपिंग कंट्री है, उनको ही तो ज़्यादा ज़रूरत है ह्यूमन राइट की, उनको ही तो ज़्यादा ह्यूमन राइट जो है उनको देना चाहिए ताकि वो इसकी वैल्यू को समझें, अपने जो सराउंडिंग है उनमें इसको प्रोटेक्ट करें, प्रमोट करें और जो अपनी ह्यूमन जो वैल्यू है, जो ह्यूमन लाइफ की वैल्यू है उसको समझ सकें। तो उनको ही तो ज़रूरत है, इसलिए देनी चाहिए। तो चलिए इसको भी मान लेते हैं। दूसरी तरफ जो डेवलप्ड कंट्री हैं उन पर भी बहुत सारे आरोप लगते हैं कि भाई आप अपने लोगों के लिए तो ह्यूमन राइट चाहते हो, अपने जो देश हैं या रीजन हैं उनमें तो आपने इस चीज़ को बहुत अच्छे से इम्प्लीमेंट किया है, पर जब बात दूसरों से कंसर्निंग आ जाती है तो फिर आपके जो ह्यूमन राइट के जो पैरामीटर्स हैं या जो उसके जो मानदंड हैं उसको आप बहुत जल्दी बदल लेते हो, तो फिर आप उसको वहाँ पर एज it is implement नहीं करते हो। यानी कि अपनी कम्युनिटी, देश या रीजन की वैल्यू आप ज़्यादा डालते हो ह्यूमन राइट में, पर दूसरों के लिए आप उतने ज़्यादा एफर्ट नहीं डालते हो, दूसरों के लिए आप उस तरीके का जो मानदंड या पैरामीटर नहीं रखते हो जैसे कि अपने लिए रखते हो। और जब डेवलप कंट्री जो हैं उनकी कथनी और करनी में अंतर आ जाता है तो फिर इस तरह के कंसेप्ट को वर्ल्ड वाइड जो है ईमानदारी से लागू करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है और ये एक तरह से पेपर टाइगर या एक कागज़ पर लिखी हुई बात की तरह ही रह जाता है। तो यहाँ पर क्या हम ये कहते हैं कि भाई इन ह्यूमन राइट का कोई बेनिफिट नहीं हुआ? जी नहीं, हुआ है, बिल्कुल हुआ है, पर ये वेस्टर्न वर्ल्ड को ज़्यादा हुआ है और जो बाकी कंट्रीज़ हैं उनको उस तरीके से नहीं हो पाया है। क्यों? क्योंकि ये उनकी ही then थी। नो, अगर ईमानदारी से कहा जाए तो ये जो कंसेप्ट है ह्यूमन राइट का, जो इसको कि इंटरनेशनल करने की कोशिश की गई है, यहाँ पर कोई और कंसेप्ट है जिसको हम जोड़ सकते हैं इंटरनेशनल लॉ से या इंटरनेशनली हर एक कंट्री से, जिसको हम कहते हैं कि ग्लोबल विलेज या सॉर्ट ऑफ थिंग। तो उसके लिए हमें भाई एक पार्लियामेंट चाहिए जो कि पूरे विश्व में हो, हमें एक एग्जीक्यूटिव चाहिए जो कि पूरे विश्व में हो, हमें एक ही जुडिशरी चाहिए जो कि पूरे दुनिया में हो, और इन सब संस्थानों में इक्वली रिप्रेजेंटेटिव हो सभी के, तभी ये पॉसिबल हो सकता है। और इन सभी संस्थान के पास पूरी पावर्स हों जैसे कि एक म्यूनसिपल लॉ के अंडर होती हैं, पर उसके लिए हमें अपनी म्यूनसिपल लॉ के अंडर जो आइडेंटिटी है एज ए नेशन उसको भी कुछ हद तक मिटाना पड़ेगा, और फिर उसमें फिर आपकी सॉवरेनिटी का कंसेप्ट भी नहीं रहेगा जो कि इतना आसान दिखता नहीं है। और इसी के साथ ये जो एक छोटा सा एनालिसिस था उसको मैं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।